नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? हम एक बार फिर से हाजिर हैं एक नए वीडियो के साथ और आपका स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल पे। चौसठ सौ पदों के लिए बम्पर सरकारी शिक्षक भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू। हाँ जी दोस्तों, बिल्कुल परमानेंट GOVERNMENT RECRUITMENT आई हुई है 6421 पदों के लिए। सारी जानकारी इस recruitment से जुड़ी हुई आपके साथ इस वीडियो में बिल्कुल विस्तार से शेयर करेंगे। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखिए और ऑल ओवर इंडिया लेवल से Teachers Recruitment से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप टेलीग्राम का इस्तेमाल करते हैं तो आप हमारे Telegram Group और चैनल को भी ज्वाइन सब्सक्राइब कर सकते हैं। लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, नहीं तो आप टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हैं SureSuccess ग्रुप या SureSuccess चैनल या SureSuccess new, तो आपको हमारे Telegram Group और चैनल देखने को मिल जाएंगे। जो अपने यूट्यूब चैनल का लोगो है सेम वही लोगो टेलीग्राम पे भी आपको देखने को मिलेगा। तो ठीक है दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो और इस recruitment को देख लेते हैं बिल्कुल विस्तार से, कहां से आ रही है, कौन-कौन कब से कब तक इन पदों के लिए आवेदन कर सकता है, कहां कैसे जाके आवेदन करना होगा, क्या एप्लीकेशन फीस वगैरह निर्धारित की गई है, आयु सीमा क्या है इन पदों के लिए। ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले पदों का विवरण आप देखिए। अनारक्षित अनरिजर्व्ड के 2571 पद हैं। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग मतलब ईडब्ल्यूएस के छह सौ उनतालीस, अनुसूचित जाति के एक हजार सत्ताईस, अनुसूचित जनजाति के छियासठ, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के एक हजार एक सौ सत्तावन, पिछड़ा वर्ग के सात सौ उनहत्तर, पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए एक सौ बानवे, कुल चौसठ सौ इक्कीस पदों के लिए ये recruitment आई हुई है। जहां तक आवेदन करने की अंतिम तिथि की बात है, विज्ञापन संख्या दो बटे दो हजार बाईस शिक्षा विभाग के अंतर्गत उच्च माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाध्यापक के 6421 रिक्त पदों पर नियुक्ति हेतु दिनांक 4 मार्च 2022 को प्रकाशित विज्ञापन के क्रम में ऑनलाइन आवेदन भरने हेतु पूर्व में दिनांक 28 मार्च 2022 तक तिथि निर्धारित थी, जिसे निम्न प्रकार विस्तारित किया जाता है। पहले दोस्तों इनके लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि 28 मार्च 2022 थी, अब उसे बढ़ा के और 11 अप्रैल 2022 कर दिया गया है। अब आप इन पदों के लिए 11 अप्रैल 2022 तक आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन में एडिट करने की तिथि, सुधार करने की तिथि पहले 4/4/2022 थी, अब उसे बढ़ा के 18/4/2022 कर दिया गया है। तो दोस्तों इस प्रकार से अब आप इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं, अंतिम तिथि में बदलाव कर दिया गया है। अब देखिए किस मंडल में कितने पद हैं, प्रमंडल का नाम है, ये पदों का विवरण है, ये श्रेणी है।
पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट में कुल मंडल में कुल वैकेंसियां 715 है। कैटेगरी के अकॉर्डिंग आप यहाँ से ये देख सकते हैं, जो आपकी कैटेगरी है उसे वीडियो को रोक के। पटना मंडल में 906 पद हैं, सारण में 641 हैं, मुंगेर में 563 हैं, तिरहुत में 1402 पद हैं, भागलपुर 310 पद, कोशी तीन सौ चौरानवे पद, मगध 636 पद और दरभंगा में आठ सौ चौवन पद हैं। तो कुल 6421 पदों के लिए प्रधानाध्यापक की वैकेंसियां आई हुई हैं। दिव्यांगों के लिए भी अलग से यहाँ वैकेंसियां दी गई हैं और स्वतंत्रता सेनानियों के पोता पोती नाती नातिन को भी 2% आरक्षण दिया गया है। ये भी मंडल के अकॉर्डिंग आप यहाँ से देख सकते हैं। ये है दोस्तों इनका डिटेल्ड नोटिफिकेशन बिहार लोक सेवा आयोग 15 नेहरू पथ बैली रोड पटना की तरफ से जारी किया गया है। ऑफिशियल वेबसाइट है B P S C dot B I H dot N I C dot in. Official website पे ही आप इनके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। वेतनमान 35,000 एवं सरकार द्वारा स्वयं स्वयं पर दे अन्य भत्ते, तो बड़ी ही अच्छी आपको इसमें सैलरी मिल जाएगी। शैक्षणिक योग्यता देखिए, इंग्लिश में देखते हैं। Should be citizen of India and resident of Bihar state. Bharat का नागरिक होना चाहिए और बिहार राज्य का निवासी होना चाहिए, सबसे पहली कंडीशन यही है। आगे देखिए, must be graduate from a recognised university with at least 50% marks. 50% अंकों के साथ ग्रेजुएशन आपने कर रखी हो। अगर आप शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब या एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लास या बैकवर्ड क्लास या पर्सन विद डिसेबिलिटी या women and economically backward class से आते हैं तो आपको इन 50% अंकों में 5% अंकों का रिलैक्सेशन मिल जाएगा। उसके आगे देखिए, मस्ट बी B.Ed या बी ए ई एड या B S C E Ed from a recognised institution. तो दोस्तों B.Ed भी आवश्यक है। Qualified in teacher eligibility test conducted by teachers appointment on और आफ्टर 2012, टेट भी क्लियर होना आपका आवश्यक है। तो ये एलिजिबिलिटी है। अगर आप ये एलिजिबिलिटी फुलफिल करते हैं, भारत के आप नागरिक हैं, बिहार के निवासी हैं, ग्रेजुएशन 50% अंकों के साथ या अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग 45% अंकों के साथ आपने कर रखी है, उसी के साथ साथ B.Ed आपने कर रखी है, टेट आपका क्लियर है, तो आप इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ अनुभव भी मांगा गया है। राज्य सरकार के विद्यालय में पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय संस्था अंतर्गत माध्यमिक शिक्षक के पद पर न्यूनतम 10 वर्ष की अगर आपने लगातार सेवा दी है तो आप आवेदन कर सकते हैं, या फिर सीबीएसई, आईसीएसई या बीएसईबी से स्थायी मान्यता प्राप्त विद्यालय से माध्यमिक शिक्षक के पद पर न्यूनतम 50 वर्ष की लगातार सेवा हो। तो दोस्तों अगर आपने किसी प्राइवेट स्कूल में भी कार्य कर रखा लगातार 12 वर्ष तक, तो भी आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं।
और प्राइवेट स्कूल है या तो बिहार स्टेट बोर्ड से मान्यता प्राप्त हो या सीबीएसई से या आईसीएसई से मान्यता प्राप्त होना चाहिए। राज्य सरकार के विद्यालय में पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय संस्था अंतर्गत उच्च माध्यमिक शिक्षक के पद पर न्यूनतम पाँच वर्ष की लगातार सेवा आपने दे रखी हो, तो ये भी आप देख सकते हैं। मतलब एक्सपीरियंस यहाँ मांगा गया है पद के अकॉर्डिंग आठ, दस या बारह साल अलग अलग स्कूल के लिए है। तो आप देख लीजिए, इनमें से एक आपके पास होना चाहिए, क, ख, ग या घ में से कोई एक एक्सपीरियंस आपके पास है तो आप इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ये एक्सपीरियंस आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं अगर हिंदी में कोई परेशानी है तो। शैक्षणिक योग्यता एवं अनुभव से संबंधित सभी प्रमाण पत्र ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि जो कि 28/3/2022 के पूर्व का निर्गत होना चाहिए अथवा उम्मीदवार की उम्मीदवारी रद्द की जाएगी। तो जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, एक्सपीरियंस वगैरह है, वो 28/3/2022 तक आपके पास होना चाहिए। उम्र सीमा की जहां तक बात है, पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय संस्था के अंतर्गत कार्यरत शिक्षक के लिए न्यूनतम एवं अधिकतम आयु सीमा अलग-अलग से निर्धारित नहीं की जाएगी। वैसे ये अलग-अलग अब निर्धारित की गई है। एक और नोटिफिकेशन जारी किया गया है, मैं अभी आपको दिखा देता हूं। अभी ये देखिए दोस्तों, आयु सीमा निर्धारित की गई है। सीबीएसई से मान्यता प्राप्त है उनके लिए कैटेगरी के अकॉर्डिंग सैंतालीस, पचास, बावन और साठ वर्ष है। बाकी के लिए अधिकतम आयु साठ वर्ष है। तो ये अब निर्धारित कर दी गई है। चयन प्रक्रिया लिखित परीक्षा के आधार पर आपका चयन किया जाएगा। सौ अंक B.Ed कोर्स से संबंधित पचास अंकों की परीक्षा ओएमआर पर ली जाएगी। प्रत्येक प्रश्न का एक एक अंक निर्धारित है तथा प्रत्येक गलत उत्तर के लिए पॉइंट टू फाइव अंक काटे जाएंगे। परीक्षा की अवधि दो घंटे होगी। हाँ जी दोस्तों, एक बटे चार नेगेटिव मार्किंग है, दो घंटे का पेपर होगा, एक सौ पचास प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, सौ प्रश्न B.Ed कोर्स से जुड़े होंगे और पचास अंक अन्य संबंधित परीक्षाओं से जुड़े हुए होंगे और ओ एम आर बेस्ड आपका एग्जाम होगा। साक्षात्कार इसमें नहीं लिया जाएगा। ऑफिशियल वेबसाइट है बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की, यहाँ डिटेल्ड नोटिफिकेशन अवेलेबल है, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं और यहीं पे आप इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मेन मेन सारी जानकारी इस recruitment से जुड़ी हुई बिल्कुल विस्तार से आपके साथ इस वीडियो में शेयर की गई। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।